अच्छा भाई, तो अगला अगला लॉ ऑफ एडिशन जो है matrices का वो है additive identity of a matrix. Additive identity of a matrix. So what is additive identity of a matrix? Basically let suppose हमारे पास एक नंबर है 15। अब मैं 15 के साथ क्या चीज़ प्लस कर लूँ, ऐड कर लूँ कि मेरे पास आंसर दोबारा 15 आ जाए। इसी तरह मैं आ, एक दूसरा नंबर है माइनस टू, मैं माइनस टू के साथ क्या चीज़ ऐड कर लूँ कि मेरे पास आंसर दोबारा माइनस टू आ जाए, ठीक है। या in other words let suppose एक आ, एक मैट्रिक्स है, मैट्रिक्स ए, इस मैट्रिक्स ए के साथ मैं क्या चीज़ ऐड कर लूँ, ठीक है, कैसा मैट्रिक्स ऐड कर लूँ कि आंसर दोबारा मेरे पास मैट्रिक्स ए आ जाए। बेसिकली ये जो दरमियान में मैंने आपको जो बताया हुआ है, ये जो कुछ क्या चीज़ का मैं वर्ड यूज़ कर रहा हूँ, सो बेसिकली क्या है कि ये जो दरमियान में जो नंबर है यानी 15 प्लस समथिंग, यहाँ पे जो नंबर है इसको मैं कहूँगा क्या हो सकता है कि अच्छा सो तो ये दरमियान वाला जो नंबर है यानी 15 प्लस ज़ीरो अगर करूँगा तो मेरे पास क्या आएगा 15। इसी तरह माइनस टू प्लस ज़ीरो करूँगा तो मेरे पास आंसर क्या आएगा माइनस टू। सो इसी तरह जो है अगर कोई और नंबर हो, लेट सपोज कोई भी नंबर हो ए, ए के साथ भी अगर मैं ज़ीरो ऐड करूँगा तो मेरे पास आंसर आएगा दोबारा ए। सो एडिटिव आइडेंटिटी का मतलब क्या है कि वो कौन सा नंबर है, वो कौन सा नंबर है जिसको जब आप ऐड करते हो किसी भी नंबर के साथ तो आंसर जो है वो वही नंबर बन जाए, आंसर चेंज ना हो, उस नंबर पे कोई फर्क ना पड़े, उस नंबर की आइडेंटिटी जो है, उस नंबर की जो आइडेंटिटी है वो सेम रहे, तो उस नंबर को हम कहते हैं एडिटिव आइडेंटिटी, उसको हम कहेंगे एडिटिव आइडेंटिटी। तो बेसिकली ज़ीरो क्या है हमारे पास, ज़ीरो को हम कहेंगे additive, additive identity, additive identity कहेंगे, ठीक है। इसी तरह अगर कोई मैट्रिक्स हो, लेट सपोज मैट्रिक्स ए है, इसके साथ मैं किसी नल मैट्रिक्स को ऐड करूंगा। नल मैट्रिक्स को हमने देखा था कि एक ऐसा मैट्रिक्स कि जिसके तमाम एलिमेंट जो है वो क्या हो, इक्वल टू ज़ीरो हो। लेट सपोज ज़ीरो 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 ज़ीरो, ठीक है, एक ऐसा मैट्रिक्स जिसके तमाम एलिमेंट्स इक्वल टू ज़ीरो हो, उसको हम क्या कहेंगे, नल मैट्रिक्स कहेंगे। तो अगर आप किसी भी मैट्रिक्स के साथ, लेट सपोज यहाँ पे मैट्रिक्स ए है, उसके साथ अगर आप ऐड करते हो नल मैट्रिक्स को तो आंसर दोबारा वही मैट्रिक्स आएगा, उस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा।
ठीक है, हम एक एग्जांपल देखते हैं। सपोज कर ले मेरे पास, अ, एक मैट्रिक्स है, मैट्रिक्स ए, मैट्रिक्स ए मैं लिखूंगा मैट्रिक्स ए मेरे पास है टू थ्री फोर वन, और एक दूसरा मैट्रिक्स है नल मैट्रिक्स मैं ले लेता हूँ टू बाई टू का, जो कि है ज़ीरो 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 ज़ीरो। अब यहाँ पे मैं null matrix of the order two क्यों ले रहा हूँ, क्योंकि यहाँ पे जो मैट्रिक्स ए है उसका ऑर्डर क्या है, टू रोज टू कॉलम। मेरे पास जो नल मैट्रिक्स है उसके भी दो रोज दो कॉलम होने चाहिए, तब भी मैट्रिक्स ए और मैट्रिक्स ओ जो है वो आपस में ऐड हो सकते हैं, वरना ऐड नहीं हो सकते। सो हम इनको ऐड करते हैं। सो हम लिखेंगे A plus A plus O is equal to, फिर हम लिखेंगे मैट्रिक्स ए। मैट्रिक्स ए क्या है हमारे पास, two three four one plus matrix O हमारे पास क्या है, टू बाई टू का एक नल मैट्रिक्स लिखते हैं जीरो जीरो। ठीक है, सो अब हम क्या करेंगे कि इन दोनों को आपस में इनके जो कोरिस्पॉन्डिंग एलिमेंट्स है उसको आपस में ऐड करेंगे। तो हम लिखेंगे A plus O is equal to two plus zero three plus zero, इसी तरह four plus zero one plus zero. ये हमारे पास बन जाएगा, हमारे पास बनेगा कि A plus zero is equal to two plus zero क्या बन जाएगा, two, three plus zero is three, four plus zero क्या बनेगा फोर, वन प्लस ज़ीरो बन जाएगा वन। तो अगर हम देख ले, हम अगर यहाँ पे देख ले तो यहाँ पे हमारे पास आएगा ये जो two three two three four one है, ये बेसिकली इक्वल है किसके, मैट्रिक्स ए के इक्वल है, क्योंकि मैट्रिक्स ए हमारे पास क्या है टू थ्री फोर वन। तो मैं इस मैट्रिक्स की जगह पे यहाँ पे जो है, मैं इस मैट्रिक्स की जगह पे यहाँ पे लिख सकता हूँ कि ये किसकी इक्वल है, मैट्रिक्स ए के इक्वल है। सो लेफ्ट हैंड साइड क्या है, A plus O, A plus O किसके इक्वल आया, मैट्रिक्स ए के इक्वल आ गया। ठीक है, सो इस प्रॉपर्टी को कहते हैं, इस प्रॉपर्टी को कहते हैं एडिटिव, एडिटिव Identity of a matrix, ठीक है। सो अगला टाइप ऑफ जो laws of addition है वो है हमारे पास additive inverse of a matrix. मैं यहाँ पे लिखता हूँ इसको additive, additive inverse of a matrix. Basically additive inverse of a matrix क्या चीज़ है कि अगर फॉर एग्जांपल कोई भी मैट्रिक्स हो, लेट सपोज मैट्रिक्स ए है, तो माइनस ए जो है, ए का जो एडिटिव इनवर्स है वो क्या होगा, माइनस ए होगा। अगर आप ए के साथ जो है माइनस ए को प्लस करते हो, ऐड करते हो, तो आपके पास क्या बनेगा, एक एडिटिव आइडेंटिटी बन जाएगी, यानी ओ बन जाएगा, यहाँ पे नल मैट्रिक्स बन जाएगा, ठीक है। अब यहाँ पे एक चीज़ मैं और, अ, स्पेसिफाई कर लूँ कि जो मैट्रिक्स माइनस ए है, ये जो माइनस ए है, बेसिकली आप क्या करोगे, मैट्रिक्स ए के अंदर जितने भी नॉन ज़ीरो एलिमेंट्स है उन सब के जो अलामात है, जो साइंस है, उनको अगर आप चेंज करोगे तो इससे क्या बनेगा, मैट्रिक्स माइनस ए बनेगा। यानी सपोज कर ले अगर हमारे पास मैट्रिक्स ए हो कि टू थ्री माइनस वन ज़ीरो, अब हम माइनस ए हमारे पास कुछ किस तरह बनेगा कि जितने भी नॉन ज़ीरो एलिमेंट्स है, यानी टू थ्री माइनस वन, चूंकि तो ज़ीरो है, सो इनकी जो अलामात है, इनकी जो साइंस है, उनको हम चेंज करेंगे। प्लस टू को करेंगे माइनस टू, प्लस थ्री को करेंगे माइनस थ्री, माइनस वन को करेंगे प्लस वन, ज़ीरो ज़ीरो ही रहेगा, ठीक है। सो अगर हम ए को, हम क्या करेंगे, अगर हम ए को जो है ऐड करेंगे माइनस ए के साथ, तो हमारे पास क्या आ जाएगा, नल मैट्रिक्स आ जाएगा, ठीक है। इसको ज़रा आगे करते हैं, सॉल्व करते हैं। मैंने क्या कहा कि अगर हम ए को ऐड करेंगे, अगर हम ए को ऐड करेंगे माइनस ए के साथ, ठीक है, तो क्या आएगा हमारे पास, हम देखेंगे कि ए, ए हमारे पास क्या है, two three minus one zero, two three minus one zero, फिर उसके बाद क्या है प्लस, फिर क्या है हमारे पास माइनस वन। सो माइनस वन क्या है, माइनस वन हमने अभी फाइंड कर लिया, ये जो मैट्रिक्स है ये क्या है माइनस वन, माइनस वन क्या है, माइनस वन ए, सॉरी ये माइनस वन ए, ए है हमारे पास, ये जो मैट्रिक्स है, तो हम लिखेंगे minus two minus three one zero.
ठीक हो गया। अब इन दोनों को जब आपस में ऐड करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, हम करेंगे टू, ठीक है, टू प्लस माइनस टू, हम लिखेंगे टू प्लस माइनस टू, फिर क्या है three plus minus three, three plus minus three, then minus one plus one, positive one, minus one plus positive one, फिर क्या है zero plus zero, zero plus zero. जब इसको मजीद सॉल्व करेंगे तो हमारे पास आएगा ए प्लस माइनस ए किसकी इक्वल होगा, अच्छा भाई हमारे पास आएगा टू प्लस माइनस से मल्टीप्लाई होंगे, प्लस माइनस हमारे पास आएगा माइनस प्लस माइनस माइनस, फिर क्या है टू। इसी तरह थ्री प्लस माइनस क्या हो जाएगा माइनस थ्री। इसी तरह minus one plus one zero, zero plus zero zero, तो हमारे पास आएगा two minus two zero, three minus three zero, नीचे क्या है जीरो जीरो। सो बेसिकली क्या बना कि ए प्लस माइनस ए जो है वो किसके इक्वल आ गया, ए प्लस माइनस ए जो है वो इक्वल आया नल मैट्रिक्स के, नल मैट्रिक्स के इक्वल आ गया, ठीक है। सो हम कह सकते हैं कि ये जो मैट्रिक्स माइनस ए है ये एडिटिव इनवर्स है, एडिटिव इनवर्स है किस चीज का, ऑफ मैट्रिक्स ए, यानी ये ए का एडिटिव इनवर्स है। जब माइनस ए एड होगा ए के साथ तो आपके पास क्या आंसर आएगा, हमेशा नल मैट्रिक्स आएगा, ठीक है। सो किसी भी मैट्रिक्स के साथ अगर उसका एडिटिव इनवर्स एड हो जाए, प्लस हो जाए, तो आंसर क्या होगा, नल मैट्रिक्स होगा, ठीक है।